गुद मॉनिंग एवरीवन वाला विद्या ट्यो डिप्लोमा मिकेनिकल एंजिनरिंग अंदर सेमेस्टर फोर मा आपनो जे सब्जेक्ट चे मैनुफेक्ट्रिंग एंजिनरिंग बै निफेक्ट्रिंग एंजिनरिंग टू मा आपनो स्वाघत चे, चैप्टर नमबर वन आपना डिस्कस करी रहिया चे ok, इंट्रोड़क्शन्स अने मिकेनिक्स ऑफ कर्दिंग आपनो चैप्टर नुफे गई काले आपना जे मर्चंट सर्कल डाइगराम चे इन्हें थियरी समझे आता कि मर्चंट नामना साइंटीस है जारे मसीन उपर अठवा कोई पंजेगे काटिंग अठवा मसीनिंग प्रोसेस ठती होई तूल द्वारा वर्कपीस उपर कालिया ठतू होई ये वकट है कया कया प्रकार ना फोर्स एले के बर तूल द्वारा वर्कपीस उपर लागे जे अन्हें वर्कपीस द्वारा तूल उपर लागे जे इना विशेनी सरस्मझानी महीटी गई कालना लेक्चर मा मेरवी आज आगरवदिय है जे में तमने गई कालेम के दूआतू कि मर्चण ने एनी पोतानी थियरी द्वारा यहां पेपर उपपर, कागर उपपर, एक आखो डायग्राम डूरी ने सरकल द्वारा यहां आखो डायग्राम रीप्रेजन्ट करीने Mathematically, यорी हिख़े एने उस करीने यह गना बड़ा जे फोर्सिस लागता ह cocon यहां पर आपने इक्वेशन यूज करवाना छे जे को यह पन फोर्स लागे छे इसोधवाना छे पाची दिमें दिमें डिमें डिमें डेवलोपमेंट यू टेक्नोलोजी नो जमाना आभियो जे पहला आपने कटिंग खोर्स पेपर उपपर गनत्री करीने सोचता आता यह सि नव टूल साधन बनाव मा वियो जे सुं करतू हो तू तो कि सी दू तमने जहां कोई पन जगिया मसीनिंग अथवा कटिंग थटू होई त्या तमार यहने कॉंटेक्ट करावनों कॉंटेक्ट थे आई एले आपो आप मसीनिंग अंदर दरेक क्याल्कुलेशन थाई ने सी सी दू आपने डिस्पले उपर सुंता तो तो कि सी दू आपने डिस्पले उपर जेको एपन कटिंग पोर्स लागता से यहनी वैल्यू डाइरेक्ट बटाई देसे तो जो केटलों इजी थे क्यों काम आपरो बड़ा बड़ा जे पहला तामारे लेंदी-लेंदी गनातरी कर बड़ा इक्वेशन, इंटीग्रेशन, डेरिवेशन बटो स्वाल करू पहतो होतो यहर हमाँ ताइम लागता होतो जहर तमें यह सीद दी जे टूल सोटाय होचे सीदू जे साधन सोटाय होचे यह साधन तमें यूज करो यहले तमने सीद दू रीडिंग मली जाए आ मसीन पह जे प्रोसेस थाई जे ए प्रोसेस मा तूल वर्क भी सुपर आटलो फोर्स लगा रहे छे लियर अब थोड़ी बेसिक तमने वाद करू त्या कटिंग फोर्स माप पनी जरूर सुकाम छे तमने पना ओग क्वेशन धो हो जो के सरेकाले आमने वाद करी मर्चंद नामना स शोद्वा पई राशुकाम कटिंग फोर्स नी वैल्यू जान भी पड़े छे तो जारे आपने कोई मसीन उपपर काम करिये त्यारे आपने तूल नो यूझ कर हुआ इने वर्क पिस उपपर कटिंग अठा मसीनिंग अठा कोईपन प्रकानी सेपिंग प्रोसेस करिये छे त अमारे दातुने कट करवानी से तो दातुने कट करवा माते अमुक चौकस मूलिया नू बर लगा उपर है ये बर्त अमारो प्रोडियूस थाई एले दातु कपावा लागे पन तम्हें जो इनी उप्पा नू फोर्स लगा रहने तो पछी दातु डैमेज थाई जाई अपनो लिमीट मा लागू जोई लिमीट नी बार तम्हें फोर्स डैवलोप करो एटले सीद्धी वर्कपीस नी क्वालिटी उपर असर थाई छे आउँ बद्धू मर्चंटे सोटे लू नहीं वकट ना ही ना चे साइन्टी सो साथे आता है येलो कई सोटे लू त्यार पछे आट येरी डैवलोप करो हमावी कि ज़्यारे पन आपड़े कटिंग आट वर्कपीस नी क्वालिटी उपर असर थाई ने वर्कपीस नी क्वालिटी बगरी जाए आपने तो सारी क्वालिटी लावानी जो ऑचा फोर्स से दातु कठ्थ ही जाती होई तो खोतु वधार फोर्स वद्धारे मशीन उपर लोड आपी ने, एक्स्त्रा वर्क करी ने, एक्स्त्रा पावर कंजप्शन करी ने, कोई मतलाब न थी, बद्धु वेस्ट जाए, ओके, तो जारे आपने मशीनिंग कर सुने, अथा कटिंग कर सुने, त्यारे आपने तूल और वर्क पीस ने एसेमली देखार जे, तो आउं कटिंग फोर्स मापवा माटे नू, जे साधन सोधाई उने, एने सुन केवाई छे, तूल डाइनेमो मीटर, आज आपने एसे सीखवाना जे, के तूल डाइनेमो मीटर नू कार्या सुन छे, तो अवे तमारा कंसेप्ट क्लियर होवा जुए, के कटि कटिंग फोर्स मापवा माटे नू, साधन छे, डाइनेमो मीटर, तूल नू कटिंग फोर्स मापवा होई, तो तूल डाइनेमो मीटर केवाई, आजे जे आपने सीखवाना जे न, एच आपने तूल डाइनेमो मीटर नू कार्या, खरे-करा साधन छे, तो इतना कार्या करे आने सून होई छे नी अंदर के लिया सवटी पहला आपड़े इना सिद्धांट जोई लिए सिद्धांट जोटा पहला आपड़े हेटू जोई लिए सुका मानेस वापरवानुँछे में तमने समझाई दिदू छे तेक्निकल लेंग्वेज मा लगवो पड़े कटिंग फोर्स इसने मापवा माठे मसीन तूल उपर डाइनेमोमीटर लगावा मावेजे सिम्पल एककजली दिमात हमने बहुत आपड़ो समझाई दिदू के cutting force मापवा माटे machine tool उपपर एलापो जे machine tool हो है चे tool post उपपर ए केटलू force लगा रहे चे ए मापवा माटे इनी साथे machine tool उप़ डायनेमोमीटर लगावा मावे चे अहेठो चे वे डायनेमोमीटर आपड़ तूल उप़ लगाव सुने एले सीद प्रिजितु आपने रिडिंग मलस है के तूल केटलू कटिंग फोस लगा रेशे ठे चालो सिद्धाण सुगेएएज कैया वरकिंग प्रिंसिपल उप्परे कारीया करेशे तो सिद्धाद्रेम केएजे आवता बर नि अन्यक भ्यान ती सांबज्यो जेनी मदत्ती कैलिब्रेशन करवो न उप्योग करी तूल द्वाडा लागता बर सोधी सका आई छे मुख्याट वे कटिंग फोर्स, फीड फोर्स, कंप्रेसिव फोर्स बराबर छे नी बढ़ला ना कीमत मना प्रमाणमा परिना मेरी सका आई छे अवे हुँ तमने समझाऊ उचों के से ते ओके ठीहरी समझी लिए आपरो चे वर्कपीस ओके आच आपरो तूल होलडर अना आच आपरो तूल लिएर वच्चे में ये रब्बनो पैड मोईको छे अना यहां उपपटे मुशूं करूछू लोड लगावाँचू लोड लगावाँचू एटले तमें जे पलू लेठ मसीन नो भील फियर भीने तूल न अंदर धक्को मारो छो परके अठ्वा तमें हेक्जो ने केवा हाथी धक्को मारो बस ए रितना तमारे लोड लगावाँचू लिएर नीचे में सूं कहीरूचे तो क्या आख्खो मारो जे आ नीचे नो जे आमने बेस देखाईचे इंगलिस मालाईकूचे पीवोटेड एज ये आख्खो आपरो बेस चे नहीं तो ठी लहीकष है पछी आ चे आ चे आख्खो चे नहीं आपरो गाईचूलjuड डायनेमोमीटर साधं चे लिएर इस तूल्डायनेमिटर नँचे शाधं चे आपरो येन आपरे तो आपरो अमारो टूलपोस्ट चे लिएर इस तूलपोस्टने में आज earned यहां जो तुमें, लिफ स्प्रिंग नी मदती कनेक्ट करी दीदा, लियर, मतलब सुन क्या वाई छे, के तूल डाइनेमोमीटर अन है, तूल होल्डर एक बीजा साथ है, लिफ स्प्रिंग थी कनेक्ट थे यहां छे, ओके, त्यार पची, जे डाइनेमोमीटर छे, इन्हों ज यहां, तूल पोस्ट सारे कनेक्टेट छे, मतलब डाइल गेज, नू पोइंटर, तूल होल्डर छे आपरू, इन्ही उप्पनी सर्फेस सारे कनेक्ट मां छे, अन्हां आपरू तूल होल्डर, ए डाइनोमीटर साथ है, लिफ स्प्रिंग थी कनेक्टेट छे, हवे सुन्ट तम्हें कटिंग फोर्स एपलाई कर सो, त्यारे वर्कपीस नी अगेंस, तूल सुन करें छे, अन्दर नी तरफ जाए छे, तूल वर्कपीस उपर कंप्रेसिव फोर्स लगार से, ए वोकर थोरू गणू जे वाइब्रेशन छे न, ए तूल मां ठाईन है, क्या होल्डर मां ह हुए, तूल होलर, ए डाइनोमीटर साइब्रिण थी Connected छे, एटले यह यह वइब्रेशन थाखें, यह कर देना मां आज लिप स्प्रिण छे जे न, आज लिप स्प्रिण पहलें हुआएब्र नंदर मोमेंट तो तम्हें जेतलू बर लगा रोचो ने compressive force एने accordingly लेके directly directly proportionally तम्हें जे बर लगा रोचो एनू डाइरेक्ट प्रपोस्नली जे हलन चलन जे वाइब्रेसेंदे जाई जाई जने तमने यह जोवा मरसे एतले जे यह बर लाईगो तमारू लास्तमा यह जे तम्हें बर सके, searing बनोई सके, tension बनोई सके, ओके, तमारे सुनकरवानों वर्क पीस ने दी में दी में force आपता जोवानों और तमारी आँख नजर तमारी यह डाईल के जुपर होई जोई तमने उलागे के मारे आज नीचे न पॉइंचे, तिया शुरी force लगावनों जे अचे नी उपपर force लागे, तो पसे सुनकरवान तूल ने थोड़ू पाचर खेंच लेवन तिया शुरी लागे जे, तो continue चालू राखो, पन जेवू आ छोणी उपर जतूरे दूए पाटिंग तूल साथे कनेक्ट करिया पची, तूल वर्कपीस उपपर केतला मुल्य नू, केतली वैल्यो नू force लगा रहे जे, शिद्धू तमने या डिस्पले उपर जोवा अमर्शे क्लियर, आँ तमने देखा हे तलू शेलू अने इजी न थी, क्लियर, अहिया लाइक हो force, वाइब्रेसन मा थी तमने सिद्धू या रीडिंग जोवा महिलू, आउट के वितना थीओ, तो जार्यपना बढ़ू सेट अप थी होसे ने, तो लोड अठवा थो, कटिंग फोर्स प्रमाने, आपरो आजे डायल गेज चे ने, जिनने आपने डीजित लाइक हासे, 0, 8, 2, 3, 5, 5, वितना, येने पर्फेक्ली कैलिब्रेट करवा मा आवेचे, कैलिब्रेट न मतलब सुँदाई, तो के आटलू वाइब्रेशन धाई, is equal to आटलू force, ये रीटने अने कैलिब methodology, methodology निवात नठी करता, methodology एतर सुँदाई, दाटू सास्त्र, metrology, मापन माटेनों जे सास्त्रा छे, तो ये subject पन आपरज बना विया छे, M&I, तो हमने reading लेटा पन आपरी चासे, dial gauge के वितना काम कराई छे, ये पनों सीक्वीज, dial gauge मा के वितना क्यालिब्रेशन कराई छे, जो एककर dial gauge छे, पन गणी बरी जगिया यूस था से, ओके, तो ये बद्धो आपरे सिखी सु, जस्त तमारे ये अटलों याद राखवानु छे, cutting tool dynamometer, आर इतना setup मा, लगावा मा आख़े लेक्चर, जो लेक्चर पर ये सौटी परला तमारा फिगर द्रो करदे वानी छे, त्यार पजे theory मा, येनों हेतु सुच ये लगवानों छे, पछी में त्यार तमने जे कारिया सिद्धान समझावियो, ये लगवानों छे, पछी में साथे साथे जे तमने आकको working, येनों जे रचना, construction छे, के रिटना काम करे छे, ये दड़ेक दड़ेक उस्तु तमारे तै ये लेक्चर पटे, इलाद अमारे theory पन कंप्लिट ठेई जवी जोई ये, लियर छे, त्यार पजे थुड़ू आगर बदिये, थुड़ू का अपनने, जे तूल डाइनोमीटर चे आवे शे ने, वीजा क्या क्या प्रकान आवे शे, आतो आपने क्या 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 प्रकान लिफ स्प्रिंग वारू जोई, लिफ स्प्रिंग आवे ने, अलागला क्या है, हेलिकल स्प्रिंग आवे लिफ स्प्रिंग आवे लिफ स्प्रिंग प्रकान नू डाइनोमीटर अथू, पन आजे तूल डाइनोमीटर चे ये बीजा बै प्रकान ना पन आवे चे, प्यल्ल चे श्त्रेंड अठ्वा गेज टाइप तुम पेल्ला वोजोई योशे वर्षो पेल्ला पेलो स्प्रिंग वर्जन काट्वा आउटोटो ते श्त्रेंड गेज केवाई छे लियर चे तो एर इतना पन डाइनमोमीतर आवे चे तथा वन डाइमेशनल तू डाइमेशनल ठ्री अवा प्रकार ना पन शुम आवी सकेचे दाइनमोमीतर आवी सके छे तो डाइनमोमीतर नी ठेरी अधै त्मने आवस्त आवी छे तो यना प्रकार पन तमारे लखे ने ्याद राखवाना रेशे okay अई अई राखे जार्केचैर मा खुब ज इंपोर्टन्टान आउटा नेक्स लेक्टिमां मरीशू और आज चेप्टर नी नेक्स तीरीज आने कंटिनियूज करीशू टेंक्यू